इस वीडियो में हम जानेंगे activation energy के बारे में। तो इसको समझने के लिए हम यहाँ पर एनर्जी और रिएक्शन के प्रोग्रेस के बीच का एक ग्राफ लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया वाई एक्सिस, वाई एक्सिस में मैंने ले लिया यहाँ पर मान लो एनर्जी ले ली यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर हमारा एक्स एक्सिस, और यहाँ पर हमने ले ली रिएक्शन की प्रोग्रेस, ठीक है। यहाँ पर हमने ले ली यहाँ पर रिएक्शन प्रोग्रेस, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, एक रिएक्शन है जहाँ पर ए टू और बी टू आपस में रिएक्शन करके ए बी बना रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर एक रिएक्शन, यहाँ पर ए टू और बी टू दो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल है, ए टू और बी टू, जो कि आपस में रिएक्शन करके ए बी प्रोडक्ट फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने ग्राफ लिया है रिएक्शन प्रोग्रेस, रिएक्शन प्रोग्रेस और यहाँ पर एनर्जी के बीच। अब सबसे पहले रिएक्शन में क्या आते हैं, रिएक्टेंट्स आते हैं। तो ऐसा मान लेते हैं कि हमारे यहाँ पर दो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स यहाँ पर थे, ठीक है, इस एनर्जी लेवल पे यहाँ पर। तो यहाँ पर दो मॉलिक्यूल थे, यहाँ पर ए टू और बी टू यहाँ पर, ठीक है। तो अच्छा, यहाँ पर ये क्या है, इस एक्सेस में यहाँ पर एनर्जी हो गई हमारी, है ना। यहाँ पर हो गई ज़ीरो, यहाँ पर कुछ भी मान लेते हैं ज़ीरो, यहाँ पर हंड्रेड जूल, ठीक है, two hundred joule, three hundred, four hundred, five hundred, यहाँ पर एनर्जी है। और यहाँ पर रिएक्शन की प्रोग्रेस है कि रिएक्टेंट आएंगे, फिर इंटरमीडिएट आएगा, फिर प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। अब ए टू बी टू के पास इतनी अमाउंट ऑफ एनर्जी पहले से है, this much है ना, इतनी अमाउंट ऑफ एनर्जी यहाँ पर ए टू बी टू के पास पहले से ही है यहाँ पर। अब हमने यहाँ पर कोलिजन थ्योरी में पढ़ा था कि रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को आपस में रिएक्शन करने के लिए यहाँ पर एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होती है, है ना, जिसे एक, एक एनर्जी बैरियर को क्रॉस करना पड़ता है, जिसे हम कहते हैं threshold energy. तो हम मान लेते हैं यहाँ पर कि इन दोनों को ए टू बी टू को आपस में रिएक्शन करने के लिए इतनी एनर्जी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ पर ये इतनी एनर्जी चाहिए यहाँ पर इन्हें आपस में रिएक्शन करने के लिए, ठीक है। ये अगर मैं यहाँ पर एनर्जी लिख दूँ यहाँ पर, है ना, तो मान लेते हैं यहाँ पर ज़ीरो जूल है, यहाँ पर मान लेते हैं हंड्रेड है, ठीक है, यहाँ पर मान लेते हैं टू हंड्रेड है, टू हंड्रेड जूल, एनर्जी जूल में यहाँ पर, ठीक है। समझाने के लिए यहाँ पर एक एग्जांपल ले लेते हैं हम, थ्री हंड्रेड जूल, ठीक है, यहाँ पर फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड, सिक्स और यहाँ पर सेवन मान लेते हैं। तो यहाँ पर कितनी एनर्जी चाहिए, इसको अगर मैं डॉटेड लाइन से मिला दूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर इतनी एनर्जी है ना, कितनी यहाँ पर टू हंड्रेड ये हो गया था यहाँ पर हमारा सेवन हंड्रेड जूल, ठीक है। तो इतनी एनर्जी यहाँ पर मॉलिक्यूल्स को चाहिए आपस में रिएक्शन करने के लिए। कैसा क्यों? क्योंकि जब क्या होता है रिएक्शन होती है, रिएक्शन में क्या होता है, रिएक्टेंट्स के पुराने बॉन्ड टूटते हैं, रिएक्टेंट्स के मॉलिक्यूल में जो पुराने बॉन्ड होते हैं वो टूटते हैं और कुछ नए बॉन्ड फॉर्म होते हैं। जैसे ए टू है तो ए टू में ए और ए के बीच बॉन्ड होगा यहाँ पर, है ना, और बी टू में यहाँ पर क्या होगा हमारा, हमारा बी और बी के बीच यहाँ पर क्या होगा, बॉन्ड होगा, ठीक है। अब ये पुराने बॉन्ड टूटेंगे, ए का ए से, बी का बी से, तब जाके ए बी से बॉन्ड बना पाएगा, क्योंकि अगर ए एक से बॉन्ड बना के रखेगा तो नया बॉन्ड कैसे बना पाएगा। तो यहाँ पर ये नए बॉन्ड टूटने के लिए एनर्जी चाहिए होती है, है ना, जिसे हम threshold energy कहते हैं। तो ये अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है इसे हम कहते हैं यहाँ पर threshold energy, इसे कहा जाता है यहाँ पर हमारा threshold एनर्जी कहते हैं इसे हम, ठीक है, threshold energy, वो एनर्जी, वो अमाउंट ऑफ एनर्जी जो कि मॉलिक्यूल्स को चाहिए होता है आपस में रिएक्शन करने के लिए। अभी जो एनर्जी बैरियर है, जब ये मॉलिक्यूल्स यहाँ तक पहुँचेंगे, जब इनकी एनर्जी अगर देखो अभी कितनी है, 200 जूल है, ठीक है, अब इनकी एनर्जी कितनी है यहाँ पर, 200 जूल है। जब इनकी एनर्जी, इनके पास कुल मिला के total A two B two के पास 200 जूल एनर्जी है, जब इनके पास यहाँ पर क्या होगी, 700 जूल एनर्जी होगी, तभी जाके आपस में रिएक्शन कर सकते हैं, तभी इनके पुराने बॉन्ड टूटेंगे और नए बॉन्ड फॉर्म होंगे, उससे पहले ही रिएक्शन नहीं कर पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, इनको एनर्जी देंगे, एनर्जी देंगे, जैसे जैसे एनर्जी देंगे इसकी एनर्जी बढ़ेगी और यहाँ तक पहुँच जाएगी। जैसे ही यहाँ पर पहुँचेंगे, यहाँ पर क्या होगा, ए टू है ना, तो ए का ए के साथ बॉन्ड टूटना स्टार्ट होगा, ठीक है, और बी का यहाँ पर क्या होगा, बी के साथ बॉन्ड टूटना यहाँ पर स्टार्ट होगा। तो जैसे पुराने बॉन्ड टूट रहे हैं तो फिर नए बॉन्ड बनेंगे, तो ए का बी से बॉन्ड बनने लग जाएगा और इस ए का भी इस बी से, और फाइनली यहाँ पर क्या होगा हमारा, यहाँ पर हमें मिल जाएगा यहाँ पर ए बी, जो यहाँ पर क्या है, ए बी है, यहाँ पर प्रोडक्ट का मॉलिक्यूलर फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। इसे कहा जाता है यहाँ पर जहाँ पुराने बॉन्ड टूट रहे हैं नए बन रहे हैं, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, मॉलिक्यूल एक्टिवेट हो रहे हैं, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स इसे हम कहते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पुराने बॉन्ड टूट रहे हैं नए बॉन्ड बन रहे हैं। अब यहाँ पर ये जो टोटल एनर्जी है इसे तो हम threshold energy कहते हैं। अब इस threshold energy में से कुछ एनर्जी मॉलिक्यूल के पास पहले से होती है, ठीक है, वो कितनी थी यहाँ पर, threshold energy कितनी है टोटल, ये ये कितनी है 700 जूल, 700 जूल है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर threshold energy में कहूँ तो कितनी थी यहाँ पर, 700 जूल थी यहाँ पर, ठीक है। मैं एग्जाम्पल के लिए रहा था, अलग अलग रिएक्शन के लिए अमाउंट, ये एनर्जी अलग अलग हो सकती है यहाँ पर, ठीक है। अब इसका, इस 700 जूल में से कितनी एनर्जी पहले से थी मॉलिक्यूल के पास, 200 है ना, इतनी एनर्जी पहले से थी यहाँ पर। अगर मैं इसको मिलाऊँ, अब इस 700 जूल एनर्जी में से 200 जूल तो हमारे पास क्या थी यहाँ पर, पहले से थी मॉलिक्यूल के पास, ठीक है। ये पूरी 700 जूल एनर्जी चाहिए यहाँ पर मॉलिक्यूल को रिएक्शन करने के लिए। ये एनर्जी बैरियर कितने का है, 700 जूल का है। इसमें से यहाँ पर क्या है, ये 200 जूल तो पहले से है मॉलिक्यूल के पास, हमें देनी कितनी पड़ेगी, अगर हमें मॉलिक्यूल को यहाँ से दिख रहा है यहाँ पर ए टू बी टू को 200 जूल इस एनर्जी लेवल से हमें यहाँ पर 700 के लेवल पे पहुँचाना है, तो 200 तो पहले के पास है, हमें कितनी देनी पड़ेगी यहाँ पर, हमें देनी पड़ेगी यहाँ पर 500 जूल, ठीक है। इतनी एनर्जी रिक्वायर्ड है मॉलिक्यूल को, इतनी एनर्जी मॉलिक्यूल को चाहिए होगी अगर उसको 200 जूल से 700 में पहुंचना है, है ना। तो इसे कहा जाता है, जो हम एनर्जी, अमाउंट ऑफ एनर्जी हम देते हैं मॉलिक्यूल को, इस एनर्जी को कहा जाता है activation energy, और ई से दिखाते हैं इसको, ठीक है। जैसे कि मान लो कि अगर मॉलिक्यूल का आपस में रिएक्शन करने के लिए एनर्जी चाहिए यहाँ पर, मान लेते हैं 400 जूल, कोई दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, 400 जूल है threshold energy, ठीक है। और इसमें से मॉलिक्यूल के पास पहले से कितनी है यहाँ पर, पहले मान लेते हैं यहाँ पर 150 पहले से मॉलिक्यूल के पास, ठीक है, यहाँ पर 150 जूल पहले से यहाँ पर है मॉलिक्यूल के पास, तो कितनी और देनी पड़ेगी हमें यहाँ पर, तो हमें यहाँ पर 350 और देनी पड़ेगी, है ना, 250 सॉरी 250 जूल और देनी पड़ेगी। तो मॉलिक्यूल के पास टोटल कितनी एनर्जी जाएगी यहाँ पर पे, 400 जूल एनर्जी हो जाएगी। तो ये अमाउंट ऑफ एनर्जी जो हमें देनी पड़ती है ना मॉलिक्यूल की एनर्जी को उसके एनर्जी लेवल को थ्रेशोल्ड तक पहुंचाने के लिए, है ना, 150 से 400 पहुंचाने के लिए, तो ये जो अमाउंट ऑफ एनर्जी हमें देना पड़ता है इसे कहा जाता है activation energy. क्या कहा जाता है? Activation energy. तो उसको हम डिफाइन कर सकते हैं कैसे यहाँ पर, activation energy क्या होता है? Amount of energy, amount of energy required, required to achieve threshold या to cross threshold energy barrier, to cross threshold energy barrier, threshold energy barrier. तो मॉलिक्यूल की एनर्जी को threshold energy तक पहुंचाने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ती है उसे कहा जाता है activation energy, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कैसे निकालेंगे? अगर हमें क्या करते हैं यहाँ पर activation energy निकालनी है तो अगर हम क्या करते हैं threshold energy में से क्या माइनस कर दें, threshold energy में से माइनस कर दें वो एनर्जी जो कि मॉलिक्यूल के पास पहले से है। ये एनर्जी क्या है जो कि मॉलिक्यूल के पास पहले से है, तो हमारा activation energy निकल जाएगा। जैसे अगर threshold energy मान लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ पर 900 जूल है, ठीक है, और मॉलिक्यूल के पास पहले से कितनी है यहाँ पर 300 जूल है, 300 जूल एनर्जी मॉलिक्यूल के पास पहले से ही है, और कितनी चाहिए उसको टोटल रिएक्शन करने के लिए 900 जूल चाहिए, तो कितनी और मुझे देनी पड़ेगी, ऑब्वियसली बात है 600, तो कैसा आएगा वो 900 में से माइनस कर देंगे हम 300 जो कि मॉलिक्यूल के पास पहले से एनर्जी है, तो हमारे यहाँ पर activation energy आएगा 600 जूल, ठीक है। तो activation energy क्या होता है, मॉलिक्यूल्स को एक्टिवेट करने के लिए बेसिकली जो एनर्जी चाहिए है ना, उसे हम कहते हैं activation energy. अब देखते हैं एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक रिएक्शन के लिए रिएक्शन प्रोग्रेस का ग्राफ, ठीक है। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं वापस से वही, ये हो गया हमारा वाई एक्सिस और ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ठीक है। और यहाँ पर हम ले लेते हैं, यहाँ पर इस एक्सिस में यहाँ पर हम ले लेते हैं एनर्जी, ठीक है। यहाँ पर हमने ले लिया यहाँ पर एनर्जी और यहाँ पर हमने ले ली रिएक्शन प्रोग्रेस, रिएक्शन प्रोग्रेस। अब एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन का एग्जांपल लेना पड़ेगा। मान लो कि यहाँ पर एक्स वाई से रिएक्शन करके बना रहा है एक्स वाई और यहाँ पर निकल रही हीट बाहर, ठीक है। अब यहाँ पर एक्स और वाई की मान लेते हैं यहाँ पर कलेक्टिव एनर्जी यहाँ पर है 200 जूल है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ अमाउंट ऑफ हीट भी बाहर निकल रही है, मान लेते हैं यहाँ पर 50 जूल बाहर निकल रहा है। तो यहाँ पर इसकी एनर्जी कितनी हो जाएगी एक्स वाई की, क्योंकि एनर्जी को ना तो क्रिएट कर सकते ना ही डिस्ट्रॉय, तो दोनों का सम 200 होना चाहिए ना यहाँ पर। तो यहाँ पर ये हो जाएगा 150 जूल, ठीक है, 150 प्लस, तो 200 जूल में से 150 इनकी एनर्जी है और 50 बाहर आ गई। तो यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर मान लेते हैं कि ये रहा एक्स वाई, ये हो गया एक्स प्लस वाई और यहाँ पर मान लेते हैं यहाँ पर हमारा ज़ीरो जूल है, यहाँ पर मान लेते हैं हंड्रेड, यहाँ पर टू हंड्रेड, तो इनकी एनर्जी कितनी है यहाँ पर टू हंड्रेड जूल है, ठीक है। अब यहाँ पर एक threshold energy है, threshold energy कितनी है वो मान लेते हैं यहाँ पर, ये हमारी threshold energy, ठीक है। तो ये क्रॉस करेंगे और जो प्रोडक्ट बनेगा उसकी एनर्जी क्या होगी, कम होगी यहाँ पर रिएक्टेंट से, तो ये नीचे आएगा देखो यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर ये क्या हमारी, ये आपको पता है हमारी ये हो गई threshold energy, threshold energy, ठीक है। इतनी तो पहले से थी हमारे पास, इतनी अमाउंट ऑफ एनर्जी पहले से थी टू हंड्रेड, ये क्या कहलाएगी हमारी activation energy. तो यहाँ पर ये हो गया activation energy, ये हमें देना पड़ा ना, इतना पहले से था, यहाँ पर मॉलिक्यूल पहले से था, यहाँ से यहाँ पहुँचाने के लिए इतना अमाउंट देना पड़ा, इसे कहते हैं हम यहाँ पर activation energy. अब यहाँ पर ये रिएक्टेंट क्या आएंगे, ऊपर आएगा, और प्रोडक्ट की एनर्जी क्योंकि कम होगी, एक्स वाई की एनर्जी वन फिफ्टी है ना, क्योंकि कुछ एनर्जी बाहर भी निकल गई है, तो यहाँ पर ये क्या आएगा तुम्हारा, यहाँ पर जो एक्स वाई आएगा वो नीचे आएगा, ठीक है, एक्स प्लस वाई से। फिर ऐसी एंडोथर्मिक के ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स प्लस वाई क्या कर रहे हैं, कुछ हीट को एब्जॉर्ब करके एक्स वाई में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। तो इस रिएक्शन के लिए ग्राफ कैसे हो जाएगा, तो वापस से वही ले लेते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया एनर्जी और यहाँ पर हमने ले लिया, यहाँ पर हमने ले लिया यहाँ पर रिएक्शन प्रोग्रेस। तो यहाँ पर हो गया हमारा एनर्जी आ गया और यहाँ पर हमारा आ गया रिएक्शन प्रोग्रेस, ठीक है। अब यहाँ पर एक्स वाई की एनर्जी मान लेते हैं यहाँ पर कितनी है, टू हंड्रेड है, और हंड्रेड जूल हमने हीट दे दी यहाँ पर, तो एक्स वाई की एनर्जी कितनी हो जाएगी, टू हंड्रेड प्लस हंड्रेड यहाँ पर हो जाएगी थ्री हंड्रेड, है ना। इस बार प्रोडक्ट की एनर्जी क्या है, रिएक्टेंट से ज़्यादा है, तो यहाँ पर ये हो गया हमारा रिएक्टेंट एक्स प्लस वाई, इन्होंने एक एनर्जी बैरियर को क्रॉस किया, तो इनकी एनर्जी इस बार क्या होगी, एक्स प्लस वाई, जो एक्स वाई की होगी एक्स प्लस वाई से ज़्यादा होगी, तो इसको ऊपर आना चाहिए, तो ये यहाँ पर आ जाएगा, है ना, इसको हम नहीं बनाएंगे यहाँ पर, तो ये हो जाएगा हमारे यहाँ पर क्या, एक्स वाई। ये एनर्जी है, ये अमाउंट ऑफ एनर्जी किसके पास है, एक्स प्लस वाई के पास, तो एक्स वाई की एनर्जी उससे ज़्यादा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, है ना, एक्स वाई ऊपर आ रहा है, क्योंकि एक्स वाई एक्सो एंडोथर्मिक रिएक्शन है, ये हीट एब्जॉर्ब करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो उनकी एनर्जी ज़्यादा होगी रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर ये हो गया हमारा पूरा threshold energy, ठीक है। इसमें से इतना पार्ट तो पहले से था ही हमारे पास, इतना पार्ट, तो बचा हुआ जो यहाँ पर ये है, ये हो गया हमारा activation energy ई ए, और इतना अमाउंट पहले से था, तो ये हो जाएगा हमारा रिएक्शन प्रोग्रेस ग्राफ for exothermic and endothermic reaction.